Hello everyone, how are you? BOARDRANKERS channel में आप सभी का स्वागत है। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट लास्ट वीडियो जो हमने किया था उसमें हमने फर्स्टली भोजन के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे मानव स्वास्थ्य के बारे में। ओके, तो मानव स्वास्थ्य जब हम ये टॉपिक पढ़ रहे हैं तो इसमें हम तीन टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। आपकी बुक के अकॉर्डिंग ही चलेंगे, पूरा की पूरा एन सी ई आर टी जो अपनी आरबीएसई की बोर्ड की जो बुक्स है अपन उसी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, ठीक है। तो आज की जो क्लास है उसमें अपन ये तीन टॉपिक पढ़ने वाले हैं, कौन-कौन से? जल, मोटापा और रक्तचाप, ठीक है। तो अगर अपन जल की बात करें, देखो जनरल जो बातें हैं वो मैं आपको उसके साथ यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगी कि जो आपकी बुक्स में डिस्क्रिप्शन है कि पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, हम वेस्ट कर रहे हैं, प्रदूषित कर रहे हैं, ये चीज़ें आपको भी ध्यान है और ध्यान में रखनी भी है कि हमें जल बचाना है। लेकिन उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अगर हम एग्ज़ाम पर्पज़ से बात करें तो वहाँ पे छोटे-छोटे क्वेश्चंस हमें ध्यान देने हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो एग्ज़ाम में आते हैं। तो अगर हम बात करें पीने योग्य जल के गुण, तो अगर आपसे भी यूजुअली पूछा जा रहा है कि आप कैसा जल पीना पसंद करेंगे, इसको आप बुक्स के तरीके से मत पढ़िए, जनरली नॉलेज गेन कीजिए। तो आपसे पूछा जाए कि आप कैसा जल पीना पसंद करेंगे, तो जाहिर सी बात है जिसमें कोई भी कण नहीं दिखाई दे रहा हो, यानी कि उसमें मिट्टी गिरी हो तो पियोगे क्या? नहीं पियोगे ना। तो बस वही बात है। और उसमें कोई भी सूक्ष्म जीव नहीं होने चाहिए, उबला हुआ छना हुआ पानी, ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, है ना। और ऑक्सीजन युक्त होना चाहिए, ऐसा पानी हम पीना पसंद करेंगे। तो यही पीने योग्य जल के गुण होते हैं। आ रही है बात समझ में? उसके बाद में नेक्स्ट है कि आपसे पूछा जा रहा है कि भाई पीने योग्य जल है वो हमारे शरीर में क्या कार्य करते हैं, क्यों पीना चाहिए हमें पानी, तो उसका क्या रीज़न है कि देखो सबसे फर्स्ट चीज़ कि अपने शरीर में जितनी भी क्रियाएं हो रही है, जितनी भी मेटाबॉलिज्म हो रही है, वो सारी की सारी कौन कंट्रोल करता है, किसके माध्यम में होती है, कौन माध्यम रहता है, तो जल रहता है। तो यानी सारी उपापचयी क्रियाएं जो होती है वो पानी में होती है, ठीक है, उनके लिए माध्यम का काम करता है। तो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पानी। और डॉक्टर्स सलाह भी देते हैं कि डेली की डेली सात से आठ गिलास पानी पीना चाहिए, ठीक है। और साथ में आप खुद ही फील करोगे कि जिस दिन आपको कम पानी, प्यास लगती रहती है, उस कंडीशन में हम लोगों में का, काम करने की इतनी एनर्जी नहीं होती है ना।
जबकि जो पानी वानी पी कर अगर हम अच्छे से काम कर रहे हैं तो हमारा शरीर ऊर्जावान भी रहता है, चुस्ती भी बनी रहती है, ठीक है। वही बात यहाँ पे की है। प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। और बहुत सारे रोग हैं, जैसे पथरी है, पथरी के इलाज के लिए डॉक्टर क्या बोलते हैं कि बहुत सारा पानी पियो, ठीक है। ये तो आप सबको आपकी जानी हुई बातें हैं कि बहुत बार अपने घर में भी किसी को पथरी जैसी प्रॉब्लम होती है या फेफड़ों की कोई भी प्रॉब्लम होती है लंग्स की, तो डॉक्टर्स क्या बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा जितना पी सको उतना पानी पियो, बोलते हैं ना। हाँ, तो बस वही बात है, ठीक है। और अगर हम ये बात करें कि ठीक है हम पानी भी पी रहे हैं और अच्छा, लेकिन वो दूषित है, अच्छा पानी नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होता है हमारे साथ में? देखो, दूषित जल के दुष्प्रभाव की अगर हम बात करें तो बहुत सारी बीमारियां हैं जो पानी की वजह से फैलती है। यानी आप अगर अच्छा पानी नहीं पी रहे हो, दूषित पानी पी रहे हो, संक्रमण वाला पानी पी रहे हो, तो ये बीमारियां फैल जाती है। कौन कौन सी बीमारियां हैं? जैसे हैजा है, पेचिस है, हेपेटाइटिस है, फ्लू है, कॉलेरा है, टाइफाइड है, ये सारी की सारी बीमारियां, ठीक है। और बहुत सारे जो जीवाणु हैं, प्रोटोजोआ है, इनका संक्रमण भी दूषित जल से ही होता है। ये जो मैंने किया है, मैं दूसरे कलर में बता देती हूँ क्योंकि रेड तो ये खुद ही है। ये देखो, ये जो लाइन है नारू रोग ड्रैकंकुलस, ये दूषित जल का है और इसको मोस्ट इम्पॉर्टेंट समझ लो, बोर्ड एग्जाम में अक्सर आता है ये क्वेश्चन, ठीक है, कि या तो पूछ लेगा नारू रोग का दूसरा नाम हो रहा है, क्या नाम है? बाला रोग, ठीक है, बाला रोग, बाला बाला वाले से ही आप याद रख सकते हो कि बाला रोग, ठीक है। इसका जो वाहक है, संक्रमण है, वो किसके द्वारा होता है? कृमि है ये पूरा की पूरा, क्या नाम है इसका? ड्रैकंकुलस मैरिनेसिस। इसमें क्या होता है देखो कि शरीर में प्रवेश कर गया, ठीक है, उसके बाद में पैर में एक फो क्या बोलते हैं, फोड़ा, फोड़ा टाइप का हो जाएगा, है ना। देखो ये मेरे पास में इसका डायग्राम भी है, इस टाइप का, ऐसे थोड़ा सा छाला सा होगा, थोड़ा सा फोड़ा सा हो जाएगा और उसके बाद में ये एक दिन धीरे धीरे फट जाएगा और इसमें से जब ये फट जाता है तो इसमें से बहुत ही बड़ा धागा सा निकलता जाता है। डॉक्टर्स भी जब इसको ठीक करते हैं ना तो पूरा की पूरा एक थ्रेड की गट्टी जितना बड़ा धागा इकट्ठा होता चल जाता है, है ना। प्लस ये अब ये खुल गया था, फट गया घाव। अब अगर ये व्यक्ति पानी में जाता है, सपोज that आपके तालाब है उनमें जाता है, नहाता है, तो इसके जो संक्रमण वाले जीवाणु होंगे वो क्या होंगे, बाहर निकल जाएंगे, बाहर निकलेंगे, दूसरे व्यक्ति में पहुंचेंगे और वो वैसे ही संक्रमण करेंगे। इस तरीके से इसका संक्रमण बहुत ज़्यादा मात्रा में फैल गया था और राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान में इसका संक्रमण बहुत ज़्यादा फैल गया था और 2000 में जाकर इससे हमें मुक्ति मिल पाई थी, ठीक है। आ रही है बात समझ में?
इसके अलावा अगर हम बात करें अब नेक्स्ट टॉपिक की, ओबेसिटी यानी मोटापा। देखो मोटापा क्या है कि जैसे अब इसी को देखो, फोटो को देखो कि कोई भी व्यक्ति है जनरली, ठीक है, वो धीरे धीरे उसमें ग्रोथ हुई और भी ज़्यादा ये विकसित हो गया, उसके बाद में इसकी और भी बॉडी फूल गई और ये बहुत ज़्यादा बॉडी फूल गई, धीरे धीरे बढ़ता है मोटापा। ऐसा नहीं है कि ये व्यक्ति डायरेक्ट इस कंडीशन में अचानक एक रात में हो गया। और उसका कारण भी क्या होता है, हम लोगों की बुरी आदतें, ठीक है। मोटापे की वजह ही क्या होता है कि बुरी आदतें। कौन सी बुरी आदतें? जैसे फास्ट फूड वगैरह खाते हैं, जंक फूड, पिज़्ज़ा, बर्गर, है ना, ये चीज़ें। इसके अलावा जैसे बहुत ही ज़्यादा रेस्ट करते हैं, आराम कर रहे हैं, बेड पे ही पड़े हैं, और अब जैसे लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, ऐसे टाइम पे तो और भी ज़्यादा हम सो रहे हैं, उठ रहे हैं, कुछ भी नहीं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे, तो उस कंडीशन में क्या होता है, बॉडी फूल जाती है। लेकिन आप किस कंडीशन को मोटापा बताओगे, ठीक है। ऐसे नहीं कि हल्का सा कोई थोड़ा सा मोटा, मेनली मोटापा किसकी वजह से होता है, वसा। हमारे शरीर में जो वसा जा रही है, ठीक है, वो अगर उपयोग में नहीं आ रही तो हमारे शरीर में जमने लगती है, धीरे धीरे जम के फूलने लगेगी। तो अब अगर मैं बात करूँ कि इस मोटापे के नुकसान क्या है, ठीक है, अच्छी बात है हमारी तो बॉडी बन रही है, तो ऐसा नहीं होता बच्चों। क्या होता है देखो कि जैसे हमारे जो हृदय से जुड़ी हुई जो भी धमनी है, शिरा है, उनमें भी जमेगा जाके, और उनमें जमेगा तो क्या होगा कि हमें हृदय संबंधित बीमारियां हो सकती है, है ना। और निद्रा संबंधित भी आ जाती है कि जब सोते हैं तो उस टाइम पे श्वास लेने में दिक्कत आती है, है ना। ऐसी बड़ी बड़ी बीमारियां भी हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होगा, मृत्यु तक हो जाती है। भाई किसी के अगर हृदय से संबंधित वाहिनियों में यानी कि धमनी में, शिरा में अगर पूरा जम गया फैट, तो क्या होगा, वापस ब्लड नहीं जा पाएगा, तो मृत्यु होगी ना। और ऐसे ही अगर सोते टाइम पे श्वास नहीं आ पा रहा है बहुत ही अच्छी खासी बॉडी की वजह से, तो क्या होगा, वो श्वास नहीं लेगा तो वो वैसे ही मर जाएगा, ठीक है। अब देखो कैसे आपको मैं बता दूं कि ऐसे नहीं है अब आप सभी लोग अगर कोई भी हल्का सा मोटा है तो टेंशन में आ जाओ, अरे नहीं नहीं हमारे मोटापा, ऐसा नहीं है। मोटापे के लिए डॉक्टर्स ने एक मानक बताया है कि भाई इसको आप बीमारी वाला मोटापा कह सकते हो। किसको कह सकते हो कि जो भी आप निकालते हो उसको क्या बोलते हैं, B M I. B M I का मतलब बॉडी मास इंडेक्स, यानी आपका जो भार है, वजन जो है आपका, उसमें आपने आपकी लंबाई का भाग दे दिया, ठीक है। तो उससे क्या आ जाएगा, बॉडी मास इंडेक्स, ठीक है। तो अगर किसी का 25 किलो यानी कि एक मीटर स्क्वायर बॉडी में कितना वजन आ रहा है, 25 किलो, तो वो भी स्टार्टिंग की अवस्था है। और अगर 30 आने लग गया तो वो तो भाई बीमारी ही है, ठीक है। अब देखो मेरे पास एक वो है, इसे रोग कौन कौन से, जैसे मैंने बताया था हृदय रोग है, डायबिटीज, शुगर जिसको बोलते हैं ना, हिंदी में शुगर को ही मधुमेह बोलते हैं, ध्यान रखना। और निद्राकालीन श्वास समस्याएं हैं और अस्थि संध्यार्ति, ठीक है, ये बीमारियां इससे हो सकती है। अब अगर हम आगे चलें तो कारण मैंने बताई दिए कि आप भोजन तो बहुत ज़्यादा ठूस ठूस के खा रहे हो लेकिन व्यायाम नहीं कर रहे, या तेल वसा वाले ज़्यादा ज़्यादा घी है या फिर तेल वाली चीज़ें खा रहे हो, तली हुई चीज़ें, तो वो भी क्या है, वसा है उनमें, तो वो जाके जमेगी ही, ठीक है। और जंक फूड है, पिज़्ज़ा बर्गर खा रहे हो तो वो भी गलत है। और हमारे शरीर के लिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि क्या ज़रूरी है ज़्यादा, पिज़्ज़ा बर्गर या फिर हेल्दी फूड्स, सब्जी वगैरह, वो चीज़ें ज़रूरी होती है, है ना, तो वो खानी चाहिए ना कि ये। और नेक्स्ट है हाइपोथायराइड, यानी कि जिसको आप थायराइड की बीमारी के नाम से जानते हो। देखो अब इस मोटू को देखो, क्या क्या बीमारियाँ हुई इसे, जैसे इसने जंक फूड खाया, ठीक है, या फिर ड्रिंक्स पी रहा है ये, ड्रिंक्स में पेप्सी, लिम्का जो भी मतलब कोल्ड ड्रिंक है वो सब पी रहा है, या घर पे ही बहुत ज़्यादा देर तक पड़ा पड़ा आराम से गेम खेल रहा है, या फिर बहुत ज़्यादा स्वीट्स खा रहा है, मीठी चीज़ें, वो भी आपके मोटापे को बढ़ाती है। उससे देखो आ, ये इंग्लिश का है लेकिन आप समझ जाओगे बच्चों, मैंने तुम्हारी हेल्प के लिए ही डाला है। देखो मोटापा है, उसके जो इधर एरो है वो सब तो क्या है उसके प्रभाव कि क्या क्या उससे फ़र्क पड़ रहा है, और ये सारी चीज़ें क्या है उसके कॉज यानी कि कारण क्या क्या बता रखे हैं कि एक तो फिजिकल इनएक्टिविटी यानी कि हम शारीरिक परिश्रम कम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं, ठीक है, हमारा सोशल इकोनॉमिक स्टेटस है, हमारा वातावरण भी है, और कुछ में आनुवंशिक भी होता है कि किसी के पेरेंट्स अगर हेल्दी हेल्दी हैं तो बच्चे ऑटोमेटिक ही बॉडी बिल्डर होंगे, ठीक है। अब अगर अपन इसके इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं, जैसे है फर्स्ट है आपका इंडियन सॉरी इंसुलिन रेसिस्टेंस यानी कि डायबिटीज़ हो जाती है, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है, ठीक है। कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ का मतलब है हृदय संबंधित रोग, ठीक है। ऑर्थराइटिस जो घुटनों के दर्द होते हैं ना उनको बोलते हैं। कैंसर हो गया आपके, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एनी एपीनिया हो गया, वही अपना जो हिंदी में था ना निद्राकालीन श्वास समस्या, वो चीज़ हो गई। इनफर्टिलिटी हो जाती है, यानी कि इंसान में जनन की क्षमता ख़त्म हो जाती है मोटापे की वजह से, ठीक है। और नेक्स्ट है साइको प्रॉब्लम, यानी कि हमारे दिमाग में कुछ अजीब अजीब से विचार आने लगते हैं, इस टाइप की समस्याएं भी होती हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है आपका रक्तचाप। अच्छा बच्चों, ये जो मैंने डायग्राम दिया है, ये चीज़ आपने देखी हुई है, देखी है ना? कभी कभी किसी के ऐसे प्रॉब्लम होती है सांस वगैरह की, तो डॉक्टर इसको कहाँ पे, यहाँ पे लेफ्ट हैंड पे है ना, यहाँ पे बांध कर और इस पंप से को ऐसे ऐसे दबा के और इस वॉच में देखते हैं, देखा है ना ऐसा? आज अपन इसी के बारे में पढ़ेंगे कि ये क्या है। देखो इसका क्या नाम है, स्पिग्नोमैनोमीटर। क्या बोलते हैं इसको? स्पिग्नोमैनोमीटर, ठीक है। देखो अब नॉर्मली इसकी क्या रेशो आना चाहिए, 120 बटे अस्सी। क्या रेशो आना चाहिए इसका, 120 बटे अस्सी, ठीक है, 120 बटे अस्सी आना चाहिए। इसका नाम क्या है, स्पिग्नोमैनोमीटर। क्या बोलते हैं इसको, स्पिग्नोमैनोमीटर। सबसे पहले स्टीफन हेल्स ने घोड़ों में देखा था इसको, मानव में नहीं देखा डायरेक्ट, सबसे पहले घोड़ों में देखा था। किसने, स्टीफन हेल्स नाम के वैज्ञानिक ने। और होता क्या है इसमें कि जो हमारे हृदय से जो भी रक्त निकल रहा है धमनियों में, ठीक है, उसको ये जो कपड़ा सा होता है ना, काफ बोल काफ बोलते हैं इसको, यहाँ पे बांध देते हैं काफ मसल्स पे। और उसके बाद में यहाँ पे आपके जो धमनियों में जो रक्त बह रहा है वो दीवारों पर, धमनी की जो दीवारें है, अरे कोई भी नल की है उसी टाइप की हमारी धमनियाँ होती हैं, तो अगर पानी भी जाता है तो वो प्रेशर देता है ना दीवारों पे, फूल नहीं जाता पाइप, वैसे ही हमारी धमनी है वो भी फूल जाती है, तो उसका दाब कितना हो रहा है बस यही पता लगाता है। नॉर्मल कितना होता है, 120 बटे अस्सी। अगर हम इसकी बात करें 120 बटे अस्सी, तो 120 तो क्या होता है, डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है, और ये कितना होता है, सिस्टोलिक प्रेशर। इसका मतलब क्या है कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक का मतलब क्या है, सिस्टोलिक का मतलब है कितना होता है ये 120 बटे अस्सी, तो 120 तो क्या है आपका सिस्टोलिक प्रेशर, क्या होता है सिस्टोलिक प्रेशर, और ये क्या होता है डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है कि जब हृदय से हमारा रक्त निकल रहा है तो उस टाइम पे क्या हो रहा है कि धम एकदम प्रेशर से निकलेगा, तो उस कंडीशन में तो कितना होना चाहिए दाब, 120 तक चलेगा, ठीक है। और जब हृदय से रक्त निकल गया, उसके बाद में भी वो धीरे धीरे संकुचित होगी वहाँ की मांसपेशियाँ, तो उस टाइम पे रक्त का प्रवाह कम हो जाएगा और उस कंडीशन में कितना होना चाहिए, अस्सी होना चाहिए, ठीक है। अगर इन मान से ज़्यादा मान हो जाते हैं तो उस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, बीपी, बीपी हाई बोलते हैं ना। किसी किसी बड़ों बड़ों की प्रॉब्लम होती है, बीपी हाई हो रही है, तो उसका मतलब क्या है, यही मतलब है, ठीक है। और अगर इस मान से कम मान हो रहा है 120 बाई अस्सी, देखो दोनों एक साथ कंसीडर होंगे, ऐसे नहीं लेना अपन को कि 120 से 80 के बीच में, नहीं, ये जो 120 है वो आपका सिस्टोलिक है और 80 क्या है, डायस्टोलिक प्रेशर। तो अब क्या होगा कि इससे कम है तो उसको क्या बोलेंगे, बीपी लो की प्रॉब्लम है, ठीक है। अब उसका भी ये देखो मैंने डायग्राम इस तरीके से देखा होगा ना नापते हुए आपने, वही चीज़ है। अब मैंने बता दिया निम्न रक्तचाप और उच्च रक्तचाप, आपको वैसे भी बता दिया बीपी हाई और बीपी लो। तो बीपी लो के तो क्या क्या होगा, रक्त का प्रवाह कम हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि रक्त का प्रवाह कम हो गया, यानी धमनियों से रक्त धीरे जा रहा है, तो वो हमारी जो बड़ी बड़ी अंग है, मस्तिष्क है, हृदय है, किडनी है, वहाँ पर नहीं पहुँच पाएगा रक्त टाइम पे। नहीं पहुँचेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे वो काम करना बंद कर देंगे। और अगर इतने बड़े बड़े ऑर्गन्स जिसकी वजह से हमारी पूरी बॉडी रहती है, वो अगर काम करना बंद कर देंगे तो क्या होगा बताओ, मृत्यु भी हो जाएगी व्यक्ति की। और ऐसे अगर हम बात करें उच्च रक्तचाप की, तो उच्च रक्तचाप में क्या है, देखो जो चिंता करते हैं बहुत ज़्यादा, शोक, गुस्सा, इन सब चीज़ों की वजह से, या फिर तला हुआ भोजन खा रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, ये सारे के सारे बीपी हाई के कारण हैं। अब आपको पता होगा कि बीपी हाई वाली प्रॉब्लम तो बहुत लोगों की होती है। अब उसमें क्या होगा कि प्रेशर के साथ बहुत तेज़ ब्लड जा रहा है और हम सपोज दैट ब्रेन में जा रहा है, अब हमारे ब्रेन को इतनी ज़रूरत नहीं है और उसी स्पीड से ब्लड जा रहा है, तो क्या होगा, हमारी जो नसें हैं वो फट जाएगी। और कई बार हम सुनते भी हैं कि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई नस फटने से, उसका रीज़न क्या होता है, बीपी हाई होना। और बीपी हाई किस का, किन कारणों से होती है, जब व्यक्ति ये सारी चीज़ें अपनाता है। तो देखो इन चीज़ों को अवॉइड करके हमें क्या अपनाना है, हमें अच्छा पौष्टिक भोजन करना चाहिए, पोटेशियम युक्त भोजन करना चाहिए, डिब्बा बंद जो भी खाद्य सामग्री होती है उनका उपयोग नहीं करना चाहिए, कैल्शियम मैग्नीशियम युक्त भोजन करना चाहिए, ध्यान प्र, योग प्राणायाम ये सब करने चाहिए, डेली वॉक करनी चाहिए। और हार्ट पेशेंट्स को वैसे भी बताते हैं कि प्रतिदिन तीस मिनट तक पैदल चलना होता है, है ना, बताते हैं ना आपके घर में अगर किसी के पेशेंट्स हो, हार्ट पेशेंट, तो उनको ये चीज़ें बताते हैं। देखो बहुत कॉमन बीमारी हो चुकी है हार्ट की, लेकिन फिर भी हम लोगों को हमारा ध्यान रखना चाहिए और हमसे जो बड़े होते हैं उनका भी ध्यान रखना चाहिए। I hope आपको आज की मेरी क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, तब ताकि अपन आगे पढ़ें, तब मैं आगे की वीडियो डालूँ तो आप देख सकें, और अपने फ्रेंड्स के भी साथ शेयर कीजिए। Thank you.